Chhattisgarh में राजनीतिक उलटफेर का सिलसिला यहां पर शुरू हो चुका है। जिस तरीके से भाजपा में शामिल हुए धर्मजीत सिंह विधायक की अगर हम बात करें तो जोगी कांग्रेस Chhattisgarh के विधायक धर्मजीत सिंह है, जिसको पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी ने जब अपनी अलग से पार्टी बनाई थी तो उस दौरान में जो धर्मजीत सिंह है वो ही महत्वपूर्ण भूमिका में थे और अब उन्होंने BJP का दामन आज थाम लिया है। पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर raman singh, प्रदेश अध्यक्ष के अलावा मनसुख मंडाविया और उसके अलावा BJP के कई दिग्गज नेता इस दौरान शामिल थे। और जब उन्होंने BJP का दामन थामा तो उसके बाद साफ तौर पर उन्होंने ये साबित कर दिया कि भाजपा अब जिस तरीके से मूड में राजनीतिक को लेकर बेहद सक्रिय नज़र आ रही है, उससे अब कहीं ना कहीं विधायक BJP की तरफ ज़्यादा आकर्षित हो रहे हैं। जो निर्दलीय विधायक कहें या फिर अन्य जो दल के विधायक हैं वो भी कहीं ना कहीं विधायक जो भाजपा के संपर्क में है वो अब BJP में शामिल हो रहे हैं। और इससे साफ जाहिर होता है कि आने वाले समय में कांग्रेस को एक कड़ी टक्कर भी यहाँ पर मिल सकती है। जिस तरीके से पीएम मोदी और अमित शाह ने सीधे तौर पर कहा था कि BJP की जीत के लिए भाजपा पूरी तरीके से तैयार है, यानी कि राजनीतिक उलटफेर भी यहाँ पर शुरू हो चुकी है। थर्ड फ्रंट यानी तीसरी पार्टी के रूप में अजीत जोगी की पार्टी Chhattisgarh में उतरी थी और उस दौरान में 2018 का जो विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें भी सात सीटों के साथ में जो अन्य दल थे उनके विधायकों को जो चुना गया था जनता की तरफ से, उसके बाद से ये लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि ये जो सात विधायक हैं वो किस पार्टी की ओर जाएंगे, यानी कि BJP में शामिल होंगे या फिर कांग्रेस में। धर्मजीत सिंह माने जाते हैं कि शुरुआत से ही BJP के साथ में वो आना चाह रहे थे और उसके बाद जब कल पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर raman singh एयरपोर्ट पर पहुंचे और उनके स्वागत में धर्मजीत सिंह पहुंचे, तभी से ही ये मामला पूरी तरीके से साफ हो चुका था कि धर्मजीत सिंह जल्द ही BJP का दामन थाम सकते हैं। लेकिन आज उन्होंने मंच पर खड़े होकर साफ तौर पर कहा कि आज BJP की सदस्यता उन्होंने ग्रहण कर ली है, अब वो BJP के कार्यकर्ता के रूप में काम करेंगे। उन्होंने बताया कि पंद्रह साल जो रमन सरकार के दौरान में काम हुए थे उस का-, काम के दर पर ही जो जनता है वो BJP को यहाँ पर चुनती हुई नजर आएगी। सबसे बड़ी बात कि कांग्रेस की बहुमत के बावजूद अब लगातार विधायकों की अदला बदली का सिलसिला यहां पर शुरू होना, इसके अलावा पूर्व आईएफएस और एक अन्य सदस्य भी भाजपा में जुड़ते हुए आज नजर आए हैं। इससे पहले सैकड़ों की संख्या में युवाओं को BJP में जोड़ने की क-, जो कवायद है वो युवा नेताओं ने की थी। इससे साफ जाहिर होता है कि भाजपा मजबूती से अपनी जड़ें यहां पर Chhattisgarh में जमाने के साथ-साथ दोबारा वापसी के लिए तैयार हो चुकी है। लेकिन ऐसे में कांग्रेस लगातार जिस तरीके से भरोसे का सम्मेलन के साथ में अन्य कई सम्मेलन यहां पर कर रही है, खड़गे भी Chhattisgarh के दौरे पर हैं, आने वाले समय में पीएम मोदी भी Chhattisgarh के दौरे पर रहेंगे, यानी कि Chhattisgarh की सियासी गर्मी जल्द ही बढ़ने वाली है। ऐसे में किस तरीके से जनता के बीच में BJP और कांग्रेस अपनी जड़ें जमाएंगी और भाजपा का ये दांव जिस तरीके से विधायक को अपने खेमे में उन्होंने शामिल किया है, एक संदेश दे दिया है कि एक खुला मंच है भाजपा में, जो भी उन BJP में शामिल होना चाहता है वो BJP में आ सकता है। और ऐसे में अब BJP आने वाले समय में और कितनी मजबूत होगी, जनता के बीच अपनी कितनी पकड़ मजबूत कर सकेगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Chhattisgarh से TV9 के लिए अमित मिश्रा।